तो दोस्तों welcome back active directory के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। तो दोस्तों इस एपिसोड पे हम बात करेंगे delegation के बारे में और जानेंगे कि Active Directory Delegation क्या होता है। तो सबसे पहले दोस्तों इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन आता है कि हमें delegation की जरूरत क्यों पड़ती है, ठीक है। तो इस चीज को भी हम जानते हैं। जानने के लिए मैं आपको एक डायग्राम के थ्रू मैं बताता हूँ, ठीक है, कि हमें delegation की जरूरत क्यों पड़ती है, ठीक है। तो जस्ट सपोज दोस्तों मान लीजिए कि आपके पास एक, आप किसी एक कंपनी में काम करते हो, ठीक है, और उस कंपनी के पास एक सिंगल फॉरेस्ट है, ठीक है, सिंगल फॉरेस्ट है और सिंगल डोमेन है। मतलब ये है हमारा फॉरेस्ट, ठीक है, ये मान लीजिए ये हमारा एक फॉरेस्ट है और ये यहाँ पर एक सिंगल डोमेन है, ठीक है, सिंगल डोमेन, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों क्या होता है कि आपके पास जैसे ही आप डोमेन कंट्रोलर बिल्ड करते हो, ठीक है, तो आपके पास कुछ प्रिविलेज ग्रुप्स बन जाते हैं बाय डिफॉल्ट, जैसे इंटरप्राइज एडमिन, ठीक है। अगर आपको इंटरप्राइज एडमिन का काम पता है तो कमेंट बॉक्स में बताएं, वरना नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको सब बताऊंगा कि इंटरप्राइज एडमिन, डोमेन एडमिन और स्कीमा एडमिन, ठीक है, डोमेन एडमिन, ठीक है, स्कीमा एडमिन, एडमिनिस्ट्रेटर। एडमिनिस्ट्रेटर दोस्तों क्या होता है कि जैसे ही हम मान लीजिए ये एक, मैं आपको ये आगे चल के दिखाऊंगा भी जब मैं अपग्रेड के वीडियोस बनाऊंगा। अपग्रेड में मतलब हम कैसे अपग्रेड करते हैं फ्रॉम एक वर्जन से दूसरे वर्जन में, क्या-क्या रिक्वायरमेंट आनी चाहिए, क्या-क्या प्रीरिक्विजिट हैं, ठीक है, तो वो सारी चीजें हम पढ़ेंगे और हम उसको लाइव समझेंगे। लाइव मतलब कि आप यहाँ नहीं कर रहे हो, जस्ट सपोज आप किसी एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर करने जा रहे हो, ठीक है। मेरे अभी तक के वीडियोस, ठीक है, तो अब मैं इन चीजों को ना लाइव सिनेरियो में डालूंगा। अभी तक हम आ, क्या कर रहे थे कि हम अभी तक डिफिनेशन पढ़ रहे थे, ठीक है, थ्योरी पढ़ रहे थे। अब मैं सिनेरियो वाइज आपको चीजों को बताऊंगा कि कौन सी चीज कहां पर कैसे यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटर जैसे मैंने, मैंने बताया, होता क्या है दोस्तों, आप किसी भी, मान लीजिए आपके पास नया डोमेन बनाना है, आपको फॉरेस्ट नया बनाना है, ठीक है, तो ये हमारे पास क्या है, एक वीएम है, वीएम या फिजिकल मशीन। इसके ऊपर क्या पड़ा हुआ है दोस्तों, इसके ऊपर विंडोज का कोई ऑपरेटिंग सिस्टम पड़ा हुआ है। कौन सा पड़ा हुआ है, सर्वर वाला। सर्वर में मान लेते हैं हम 2019 पड़ा हुआ है, ठीक है। तो आपने क्या किया, इसके ऊपर विंडोज इंस्टॉल की और इस वीएम के ऊपर, ठीक है, इसको एक आईपी दिया, ठीक है। आईपी देने के बाद ये आईपी देने के बाद आपने इसके लोकल एडमिनिस्ट्रेटर का आपको पासवर्ड पता है, लोकल एडमिन का, ठीक है। लोकल एडमिन जब हम इसको प्रमोट करते हैं, आप प्रमोट करने का मैंने वीडियो डाल रखा है ऑलरेडी, आप देख सकते हो। प्रमोट का मतलब हो गया यहाँ पर हम जब इस वीएम को, नॉर्मल विंडोज वीएम को डोमेन कंट्रोलर बनाते हैं, प्रमोट का मतलब ये हो गया डोमेन कंट्रोलर बनाते हैं। डोमेन कंट्रोलर बनाते हैं तो हमें क्या बताना पड़ता है उसको कि ये हमारी डोमेन का नाम है, इसको हमें डोमेन का नाम बताना पड़ता है, ठीक है। और भी एक्टिविटीज साथ में करना पड़ता है, ठीक है। डीएनएस एक्टिविटी भी हमें बतानी पड़ती है। तो ये आप मेरा वीडियो देख सकते हो। तो उस टाइम पे क्या होता है कि ये जो लोकल एडमिनिस्ट्रेटर होता है ये भी प्रमोट होता है। ये प्रमोट किसमें हो जाता है, हमारा डोमेन एडमिनिस्ट्रेटर में, ठीक है। डोमेन एडमिन अलग है, ठीक है, और एडमिनिस्ट्रेटर अलग है, ठीक है। वो मैं आपको दिखा भी दूँगा एडमिनिस्ट्रेटर, ठीक है। तो इसको हम डोमेन एडमिनिस्ट्रेटर ना बोल के हम इसको बोलते हैं क्या, बिल्ट इन एडमिनिस्ट्रेटर, ठीक है, बिल्ट इन एडमिनिस्ट्रेटर या डोमेन कंट्रोलर एडमिनिस्ट्रेटर भी बोल सकते हो आप, ठीक है। तो यहाँ पर और भी ग्रुप बन जाते हैं हमारे, जस्ट लाइक बैकअप एडमिन, ठीक है, अकाउंट ऑपरेटर। तो ये जो ग्रुप बनते हैं, ठीक है, इन ग्रुप्स का पर्पस अलग-अलग है, हर चीज का एक अलग अपना पर्पस है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर डीएचसीपी एडमिनिस्ट्रेटर भी बन जाता है, मैं कुछ एग्जांपल ले रहा हूँ, डीएचसीपी एडमिनिस्ट्रेटर, ऐसे करके बहुत सारे ग्रुप बन जाते हैं। ये, ये जो ग्रुप बनते हैं वो डिफॉल्ट बनते हैं, ऑटोमेटिकली बना, बन जाते हैं जैसे ही आप डोमेन कंट्रोलर को प्रमोट करते हो। और इन ग्रुप्स के पास अपने अपने राइट्स होते हैं, जैसे इंटरप्राइज के पास डिफरेंट राइट्स है, डोमेन एडमिन के पास डिफरेंट राइट है, स्कीमा एडमिन के पास डिफरेंट राइट, एडमिनिस्ट्रेटर के पास डिफरेंट राइट्स है, बैकअप एडमिन के पास अपने डिफरेंट राइट्स हैं। तो हर एक ग्रुप के पास डिफरेंट डिफरेंट राइट्स हैं, ठीक है। तो आप ऐसे समझ सकते हो इस चीज को कि जैसे ही मान लो एक एग्जांपल हम इसका ले लेते हैं, ठीक है, एग्जांपल लेते हैं हम अपने यूपी का ले लेते हैं, ठीक है। मान लो ये एक हमारा यूपी स्टेट है, ठीक है, यूपी स्टेट है। जैसे ही यहाँ पर किसी की गवर्नमेंट बनती है, ठीक है, तो वहाँ पर रोल कौन-कौन से रोल पहले से डिफाइंड है यहाँ पर सीएम, ठीक है, सीएम हो गया और होम मिनिस्टर हो गया, ठीक है, ऐसे करके बहुत सारे रोल्स डिफाइंड, कृषि मिनिस्टर हो गया, ठीक है, और बहुत सारे मिनिस्टर्स हो गए, ठीक है, स्पोर्ट्स मिनिस्टर हो गया, ठीक है। तो ये बहुत सारे रोल डिफाइंड है, किसको मिलेंगे ये रोल, ठीक है, ये रोल लेकिन पहले से ही डिफाइंड है यहाँ पर, चाहे किसी की गवर्नमेंट रहे या ना रहे, ठीक है, क्योंकि हम इसमें एक बंदा असाइन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वही चीज है, यहाँ पर पहले से ही रोल डिफाइंड है, आप इसमें कौन सा बंदा ऐड करते हो ये आपके ऊपर है, ठीक है। तो ये, ये एक तरीका है, मतलब मैंने इसको इजीली एक्सप्लेन किया है, होपफुली आपको समझ में आ गया हो, ठीक है। अब जस्ट सपोज एग्जांपल के तौर पे देख लेते हैं कि भैया एक बंदा था राम, ठीक है, राम था, राम की पार्टी जीत जाती है तो उसको कौन सा रोल मिल जाता है, चीफ मिनिस्टर का। श्याम को कौन सा रोल मिल जाता है, होम मिनिस्टर का। बट ये रोल तो पहले से ही डिफाइंड है ना, हमारे रोल्स पहले से ही डिफाइंड है कि भैया ये ये रोल्स होते हैं, ठीक है। अगर इनको कोई नया रोल बनाना है, मान लो राम चीफ मिनिस्टर बनने के बाद इसको कोई नया रोल बनाना है, तो वो कौन सा हो जाएगा हमारा, पहले से प्री डिफाइंड नहीं है, उसको हम कस्टम बोल सकते हैं, कस्टम रोल, ठीक है। इसको अगर कोई रोल बनाना है, ठीक है, इसको कस्टम रोल भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो हर रोल के पास अपने खुद के राइट्स होते हैं, चीफ मिनिस्टर के पास अलग होते हैं, होम मिनिस्टर के पास अलग होते हैं, ठीक है, चल, अ, स्पोर्ट्स मिनिस्टर के पास अपने अलग रो, रोल होते हैं, ठीक है। तो हर चीज के पास अपने अपने अलग रोल्स होते हैं। सेम चीज यहाँ पर भी होती है, इंटरप्राइज के पास अपना अलग वर्क है। अब हम कैसे जानेंगे किसके पास कौन सा वर्क है, कि मान लीजिए हमने एक डोमेन कंट्रोलर प्रमोट कर दिया, ठीक है, अब हम कैसे जानेंगे कि किसके पास कौन सा रोल है। उसके लिए मैं आपको क्या कर, चलता हूँ अपने डोमेन कंट्रोलर पे ले चलता हूँ, ठीक है। ये डोमेन कंट्रोलर हमने बिल्ड किया, बनाया फ्रेशली, हमने इसमें कोई आ, कुछ भी चेंजेस नहीं किए हैं, जैसा बन के आता है वैसे ही है। यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे पहले चीज है क्या, एडमिनिस्ट्रेटर। अब एडमिनिस्ट्रेटर के पास क्या लिखा हुआ है आप यहाँ डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हो। Administrator have the complete and unrestricted access on the computer slash domain, ठीक है। तो आपको पता चल गया यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डिफाइंड है कि एडमिनिस्ट्रेटर के पास कौन-कौन सी पावर है, डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डिफाइंड है। जैसे अकाउंट, अ, ऑपरेटर अगर आप ओपन करते हो तो यहाँ पे लिखा है member can administrator, administrator domain users and group accounts, ठीक है। मेंबर कैन एडमिनिस्टर, ठीक है, administer domain users and groups, मतलब अगर इसका कोई भी मेंबर होगा वो डोमेन यूजर्स और ग्रुप्स को मैनेज कर सकता है, ठीक है। जस्ट बैकअप ऑपरेटर पे आते हो तो backup operator can override the security restriction ठीक है, override the security restriction for the sole purpose of backing up or restoring file, ठीक है। तो इसके पास अपने बैकअप के राइट्स हो गए, ठीक है। तो हर चीज के अपने अपने राइट्स हैं और वो सारी चीजें यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बार में मेंशन है, ठीक है, हर एक चीज यहाँ पर, ठीक है। अगर आप यूजर्स पे आओगे तो यहाँ पर आपको डोमेन एडमिन भी मिल जाएगा, ठीक है, डोमेन कंट्रोलर भी मिल जाएगा, ये भी एक ग्रुप होता है, डोमेन एडमिन भी होता है ग्रुप, ठीक है। तो डोमेन कंट्रोलर हमारा किसका है, कंप्यूटर के लिए ग्रुप है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे खोलोगे तो हमारा ये वाला सर्वर है जिसके ऊपर मैं लॉगिन हूँ, ये इसका मेंबर है, ठीक है। तो बिना मेंबरशिप के आप कुछ नहीं कर सकते हो। स्कीमा आप देख सकते हो, स्कीमा एडमिन, ठीक है। स्कीमा एडमिन में कौन मेंबर है, एडमिन जीरो वन, इसको मैंने इसका मेंबर बनाया हुआ है। एडमिन जीरो वन हमारा क्या है, built in account for administrating the computer and join, ठीक है। ये हमारा यूजर है, ठीक है, जो मैंने आपको बताया था वो जाके एडमिनिस्ट्रेटर बन जाता है, बट एडमिनिस्ट्रेटर्स एक ग्रुप भी होता है, ठीक है, ये इसका मेंबर रहता है बाय डिफॉल्ट। इसके मेंबर कौन-कौन से रहते हैं एडमिनिस्ट्रेटर्स ग्रुप के, डोमेन एडमिन और इंटरप्राइज एडमिन, ठीक है। तो ये चीज भी आपको क्लियर हो गई। अब डोमेन एडमिन और एडमिनिस्ट्रेटर्स ये दोनों ही अलग-अलग रोल्स हैं। मतलब अगर आप यहाँ पर आओगे यूजर्स पे, ये हमारा कौन सा है, बिल्ट इन एडमिनिस्ट्रेटर है, बिल्ट इन अकाउंट है, ठीक है। जब मैंने वीएम बनाया था तो उसका नाम दिया था, जब आप वीएम बनाते हो या लोकल फिजिकल सर्वर होगा तो उस पर एक एडमिनिस्ट्रेटर होगा आपका, उसका नाम जो भी दोगे, मैंने यहाँ पर एडमिन जीरो वन दिया था उसका नाम, ठीक है, इसलिए एडमिन जीरो वन दिख रहा है। बाय डिफॉल्ट ये क्या होता है, एडमिनिस्ट्रेटर होता है, ठीक है। तो आप इसको रीनेम भी कर सकते हो। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो डिस्क्रिप्शन है ये और डोमेन एडमिन की डिस्क्रिप्शन है, ठीक है। Design, design designated administrator of this domain, ठीक है। तो ये, ये क्या होता है, हमारा जो डोमेन एडमिन्स होता है, ये ग्रुप हमारा इसको डिजाइन किया गया है कि इस डोमेन के ऊपर एज अ एडमिनिस्ट्रेटर काम करे, इस डोमेन के ऊपर learn Hindi dot com, learn in Hindi dot com. But जो बिल्ट इन होता है, ठीक है, अगर आप इसकी डेफिनेशन पढ़ोगे, built in account for administrating the computer and slash domain लिखा है, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर इस कंप्यूटर के लिए होता है, ठीक है। अब इस डोमेन में बहुत सारी चीजें और भी होती हैं, जस्ट लाइक हमारा, अ, डोमेन में हो गया ग्रुप पॉलिसी हो गया, डीएनएस हो गया, ठीक है, तो और भी चीजें होती हैं, साइड एंड सर्विसेज, ठीक है। तो उनमें क्या होता है कि ये जो हमारा अकाउंट होता है इसको पर्टिकुलर इस डोमेन कंट्रोलर के ऊपर फुल राइट्स है। मतलब अब यहाँ पर ये चीज समझने वाली है, जो लोग कंफ्यूज कर जाते हैं वो यही ये चीज को कंफ्यूज कर जाते हैं। मैं आपको फिर से एक बार इस पे बता देता हूँ।
होता क्या है दोस्तों कि आपने एक वीएम बॉक्स को Active Directory सर्वर बनाया, ठीक है, AD सर्वर बनाया है इसको आपने एक वीएम बॉक्स को, करेक्ट। अब इस वीएम बॉक्स के ऊपर विंडोज भी पड़ा हुआ है, ठीक है, विंडोज 2019 पड़ा हुआ है ओएस, ठीक है। जैसे ही ये AD सर्वर बनता है इसका नाम हो जाता है डोमेन कंट्रोलर, करेक्ट। और इस पे AD सर्वर है तो मतलब AD की फंक्शनैलिटीज हैं, बहुत सारी फंक्शनैलिटीज हैं, ठीक है, और AD से इंटीग्रेटेड आपका डीएनएस भी है, ठीक है, करेक्ट। तो ये जो आपका डोमेन कंट्रोलर है, ठीक है, ये डोमेन कंट्रोलर के ऊपर क्या है, डोमेन, ठीक है। वो डोमेन आपकी क्या हो सकती है, फॉरेस्ट हो सकती है या चाइल्ड डोमेन हो सकती है या ट्री डोमेन हो सकती है, कुछ भी हो, ठीक है। वो डोमेन आपकी पर फाइनली वो डोमेन है, ठीक है। जो ये डोमेन है इसका जो एडमिनिस्ट्रेटर है वो हमारा क्या है, डोमेन एडमिन्स, ठीक है। और जो इस डोमेन कंट्रोलर का एडमिनिस्ट्रेटर है वो है हमारा एडमिन जीरो वन, यहां पर नाम है, वैसे इसका नाम होता है एडमिनिस्ट्रेटर, ठीक है। यहां पर मैंने इसका नाम चेंज किया था। अब आपको समझ में आ गया कि ये जो हमारा डोमेन कंट्रोलर, ठीक है, जो डोमेन कंट्रोलर है उसका एडमिनिस्ट्रेटर का नाम क्या है, एडमिनिस्ट्रेटर। और जो डोमेन का है एडमिनिस्ट्रेटर उसका नाम है डोमेन एडमिन्स, ठीक है। मतलब ये अकाउंट पावरफुल हुआ कंपेयर टू इसका, क्योंकि ये जो ये अकाउंट है इस पर्टिकुलर सर्वर को ही कर सकता है, ठीक है, इस डोमेन कंट्रोलर पे ही इसको राइट्स हैं, ठीक है, रिबूट करना ये सब कुछ करना ये कर सकता है। बट डोमेन एडमिन्स क्या होता है हमारा, इसके पास स्पेशल परमिशंस होती हैं एक पर्टिकुलर डोमेन के अंदर, ये कुछ भी कर सकता है। ये सबसे पावरफुल अकाउंट होता है, ये सबसे पावरफुल अकाउंट होता है डोमेन एडमिन्स, एक डोमेन के अंदर सबसे पावरफुल अकाउंट ये होता है। अब लोग बोलेंगे सर इंटरप्राइज, ठीक है, मैंने जैसा कि बोला एक डोमेन के अंदर, ठीक है। अब समझ सपोज कर लो ये डोमेन का नाम है हमारा डोमेन वन, ठीक है। आपने क्या किया, इसमें दो डोमेन और ऐड कर दी, ठीक है, दो डोमेन और ऐड कर दी, ये हो गई हमारी डोमेन टू, ये हो गई हमारी डोमेन थ्री, अब हम समझते हैं इंटरप्राइज, ठीक है। मैंने जैसा कि बताया इस डोमेन में सबसे पावरफुल हमारा क्या है, डोमेन एडमिन्स, ठीक है। इस वाली डोमेन में भी सबसे पावरफुल हमारा क्या हो गया, डोमेन एडमिन्स, ठीक है। ये जनरली इंटरव्यू में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, मैंने जब इंटरव्यू में ये क्वेश्चन पूछता हूँ, डोमेन एडमिन्स, इस वाली डोमेन में भी डोमेन एडमिन्स सबसे पावरफुल है। बट जब आप इस पूरे सिनेरियो की बात करते हो, क्योंकि ये क्या हो गया, एक फॉरेस्ट हो गया, एक फॉरेस्ट में हमारे मल्टीपल डोमेन्स होती हैं। जब आप मल्टीपल डोमेन्स की बात करते हो तब एक रोल आता है, वो है इंटरप्राइज एडमिन, ठीक है। इंटरप्राइज एडमिन, इंटरप्राइज एडमिन सबसे पावरफुल तब आता है जब आप एक डोमेन से दूसरी डोमेन की बात करते हो, ये जाते हो, ठीक है। अगर आपको एक डोमेन पे काम करना है तो सबसे पावरफुल अकाउंट कौन सा है, डोमेन एडमिन। अगर आपको मल्टीपल डोमेन्स पे काम करना है तो सबसे सही अकाउंट कौन सा है, डोमेन एडमिन नहीं, इंटरप्राइज एडमिन। क्योंकि इंटरप्राइज एडमिन आप ऐसा समझ लो, ये डोमेन एडमिन हर डोमेन का लोकल अकाउंट है, ठीक है। इस डोमेन का लोकल है ये डोमेन एडमिन, इस डोमेन का लोकल अकाउंट है ये डोमेन एडमिन, इस डोमेन का लोकल अकाउंट है, ठीक है। और इंटरप्राइज एडमिन के पास क्या होता है कि ये जितने भी डोमेन एडमिन्स हैं, ठीक है, आप मान लो ये इसके मेंबर हैं, ठीक है, ये इसके मेंबर हैं, या फिर आप ऐसे समझ सकते हो कि ये जो इंटरप्राइज एडमिन है इसको हर डोमेन पे डोमेन एडमिन के राइट्स होते हैं, ठीक है, हर डोमेन पे इसको डोमेन एडमिन के राइट्स होते हैं, सिर्फ इंटरप्राइज एडमिन को, ठीक है, इंटरप्राइज एडमिन को हर डोमेन पे डोमेन के राइट्स होते हैं। बट अगर आप पर्टिकुलर एक फॉरेस्ट की बात करते हो, ठीक है, मैं क्या करने जा रहा हूं, पर्टिकुलर एक, एक फॉरेस्ट की बात कर रहा हूं, एक सिंगल फॉरेस्ट की बात कर रहा हूं, और वो सिंगल डोमेन भी है, सिंगल डोमेन और सिंगल फॉरेस्ट की बात। सिंगल डोमेन अगर मैं लिख देता हूं सिंगल डोमेन, ठीक है, सिंगल डोमेन का मतलब सिंगल फॉरेस्ट ही हो जाता है। सिंगल फॉरेस्ट की बात करते हो तो इसमें डोमेन एडमिन, डोमेन एडमिन्स, ठीक है, इक्वल टू इंटरप्राइज एडमिन हो जाता है, एंटरप्राइज एडमिन हो जाता है, ठीक है, अगर आपका एनवायरनमेंट सिंगल है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी डोमेन एडमिन के पास राइट्स हैं वो एंटरप्राइज एडमिन के पास होते हैं, ठीक है। आप दोनों को, दोनों को सेम मानो क्योंकि आपके पास मल्टी डोमेन एनवायरनमेंट नहीं है। जैसे ही आप एक नई डोमेन इंट्रोड्यूस करते हो, ठीक है, मान लो आपने बोला कि मैं इस डोमेन को ऐड करने जा रहा हूं, तो ऐड करने के लिए आपके पास कौन से राइट्स होने चाहिए, इंटरप्राइज, ठीक है, इंटरप्राइज एडमिन राइट्स होने चाहिए, क्योंकि अब बात हो गई मल्टी की। जैसे ही आप ऐड करने जा रहे हो मल्टी हो गया, मल्टी डोमेन हो गया, ठीक है, मल्टी डोमेन हो गया। तो ये है बेसिक डिफरेंस बिटवीन इंटरप्राइज और डोमेन एडमिन के बीच में, ठीक है। इंटरप्राइज को पूरे के पूरे फॉरेस्ट में जितनी भी डोमेन्स होती हैं उन सब पे राइट्स हैं एक्सेस करने के, ठीक है, कोई एक्टिविटी परफॉर्म करने में, ठीक है। जस्ट सपोज मैं इंटरव्यू में ये क्वेश्चन पूछता हूं कि भाई मल्टी फॉरेस्ट आपका एनवायरनमेंट है, ठीक है, मल्टी फॉरेस्ट आपका एनवायरनमेंट है, मान लीजिए ये है आपका मल्टी फॉरेस्ट एनवायरनमेंट, ठीक है, ये आपका एनवायरनमेंट है मल्टी फॉरेस्ट, ठीक है, ये है आपका एनवायरनमेंट। अगर इस एनवायरनमेंट में मुझे कोई स्क्रिप्ट रन करनी है, स्क्रिप्ट रन कर, करने के लिए मुझे क्या चाहिए, सारे के सारे सर्वर्स, सारे के सारे डोमेन कंट्रोलर से, सारे डोमेन कंट्रोलर से, ठीक है। आपका एनवायरनमेंट कौन है, मल्टी डोमेन, और मुझे चाहिए रिपोर्ट सारे डोमेन कंट्रोलर से कि सारे डोमेन कंट्रोलर हेल्दी हैं और रिप्लिकेशन सही चल रहा है, तो मुझे उसके, उस स्क्रिप्ट को रन करने के लिए कौन से राइट्स की जरूरत पड़ेगी, तो वो है हमारा इंटरप्राइज, ठीक है, इंटरप्राइज। या आप एडी के लिए या डीएनएस के लिए भी अगर पूरे होल एनवायरनमेंट में आप स्क्रिप्ट रन करते हो तो भी आपको इंटरप्राइज एडमिन के राइट्स चाहिए, ठीक है। तो ये चीज क्लियर हो गई दोस्तों आपको। डोमेन एडमिन आपका पर्टिकुलर एक डोमेन के लिए होता है, इंटरप्राइज आपका होल सोल पूरे फॉरेस्ट के लिए होता है, करेक्ट। वैसे ही एक आता है दोस्तों स्कीमा एडमिन, ठीक है, स्कीमा एडमिन। दोस्तों स्कीमा एडमिन क्या होता है, स्कीमा जैसा का नाम से है, मैं आपको पहले बता चुका हूं, ये स्कीमा को अपडेट करने के लिए काम आता है। और स्कीमा हमारा क्या होता है, फॉरेस्ट पे होता है। फॉरेस्ट मतलब जो हमारी फर्स्ट डोमेन होती है उसके ऊपर होता है, ठीक है। तो ये भी हमारा सारे के सारे, और स्कीमा की कॉपी हर डोमेन कंट्रोलर के पास होती है, ठीक है। तो ये हमारा फॉरेस्ट के पास होता है। इस रोल का सिर्फ इतना ही काम होता है कि स्कीमा को अपग्रेड करने के काम में आता है। अगर हम स्कीमा को में कोई चेंजेस करते हैं, मॉडिफिकेशन करते हैं, तो हमारे पास स्कीमा एडमिन होना चाहिए, करेक्ट।
<coughs> ये बहुत कम ही एक्टिविटीज परफॉर्म होती है जनरली एनवायरनमेंट में, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो privilege account and groups in AD, ठीक है। Enterprise admin, domain admin, administrators, schema admin, account operator, मैंने आपको बता दिया था account operator users and groups को मॉडिफाई कर सकता है, चेंजेस कर सकता है, सारी चीजें वो यूजर्स एंड ग्रुप्स में कर सकता है, ठीक है। बैकअप ऑपरेटर बैकअप के लिए है, डीएचसीपी एडमिनिस्ट्रेटर डीएचसीपी में सारी activity, group policy creator owner मतलब कोई भी जीपीओ बना सकता है, चेंजेस कर सकता है, प्रिंट ऑपरेटर भी यही काम कर सकता है प्रिंटर से रिलेटेड। अब प्रॉब्लम क्या आती है दोस्तों, हमें delegation की जरूरत क्यों पड़ी, ठीक है, delegation की हमें जरूरत क्यों पड़ी। अब मान लीजिए आपको कोई डोमेन कंट्रोलर पे कोई एक्टिविटी करनी है, या फिर मेजरली जो एक्टिविटीज होती हैं वो यूजर्स और ग्रुप्स पे ज्यादा एक्टिविटीज होती हैं, ठीक है, यूजर्स, ग्रुप्स एंड कंप्यूटर्स पे ज्यादा एक्टिविटीज होती हैं, ठीक है। तो ये हमारी सबसे ज्यादा मेजर एक्टिविटीज होती हैं एक एनवायरनमेंट में, ठीक है। हम एक डोमेन कंट्रोलर वाले पे भी पढ़ेंगे कि उसमें क्या-क्या एक्टिविटीज होती हैं। पहले हम एक यूजर्स, ग्रुप्स, यूजर्स का जैसे जस्ट लाइक एक पासवर्ड रीसेट हो गया, ठीक है। ये पासवर्ड रीसेट कौन करता है, हेल्प डेस्क करती है। आपने एक हेल्प डेस्क टीम बैठा रखी है, ठीक है, आप एक एनवायरनमेंट में काम करते हो जहाँ पे हेल्प डेस्क टीम बैठी है, उनका काम है सिर्फ पासवर्ड रीसेट करवाना करना, ठीक है, थोड़ा बहुत काम करना कि अकाउंट को, अ, कुछ डिटेल मॉडिफाई कर देना after the confirmation, but account create नहीं कर सकते वो, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इन जो हेल्प डेस्क वाले बंदे हैं इनको कोई ना कोई राइट्स देने पड़ेंगे, ठीक है। अगर आप यहाँ पर अकाउंट ऑपरेटर का राइट्स दे सकते हो तो ये सारी चीजें कर सकते हैं, ग्रुप्स को मॉडिफाई कर देंगे, यूजर मॉडिफाई कर देंगे, आप मतलब एनवायरनमेंट की बैंड बजा देंगे, हमको पासवर्ड रीसेट करने के अलावा और भी बहुत सारे राइट्स मिल जाएँगे। तब आता है यहाँ पर delegation पिक्चर में, आप उनको वो चीज डेलीगेट करोगे जो उनको रिक्वायर है। ओनली अगर आप चाहते हो कि ये सिर्फ पासवर्ड ही रीसेट कर पाए तो ये लोग सिर्फ पासवर्ड रीसेट कर पाएँगे। अगर आप चाहते हो उनको राइट्स मिल जाए कि ये ऑब्जेक्ट को, कंप्यूटर ऑब्जेक्ट को मूव कर सकें एक, अ, ओयू से दूसरे ओयू में, वो भी इनको मिल जाएँगे, ठीक है। बस इतने ही मिलेंगे, इसके अलावा और कुछ नहीं मिलेगा। ये हम काम करते हैं थ्रू दी delegation, ठीक है। आप समझ में आ गया होगा <coughs> आपको। Delegation बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जब हम सिक्योरिटी की बात करते हैं। सिक्योरिटी दोस्तों क्या होती है सिक्योरिटी, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जो भी हैकर्स होते हैं या कि या हैकर्स होते हैं, उनका जो मेन टारगेट होता है वो हमारा होता है प्रिविलेज अकाउंट, ठीक है। उनका टारगेट होता है प्रिविलेज अकाउंट। क्या होता है प्रिविलेज अकाउंट के थ्रू आप, ठीक है, उस ऑर्गेनाइजेशन के डोमेन कंट्रोलर को हैक कर सकते हो। अगर एडी आपका हैक हो गया तो आपकी पूरी डोमेन, पूरी ऑर्गेनाइजेशन हैक हो गई, ठीक है। तो आप ये मान लो डोमेन कंट्रोलर सबसे हाई रिस्क पे होता है, ठीक है। तो डोमेन कंट्रोलर हैक होने के बाद वो बंदा इंटरप्राइज एडमिन, डोमेन एडमिन के राइट्स को यूज करके कुछ भी कर सकता है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। अब वो किनके सहारे घुसेगा, ठीक है, इनके किनके सहारे यहां तक पहुंचेगा, तो वो लूप होल्स होते हैं हमारे, ये हो गया, ठीक है, बैकअप ऑपरेटर हो गया, डीएचसीपी हो गया, ठीक है, प्रिंटर ऑपरेटर हो गया, ठीक है, ये सारी चीजों को यूज करके वो यहां तक घुस कर घुस सकता है। तो इसीलिए हम यहां पर delegation यूज करते हैं, ठीक है, delegation. अब delegation का मतलब क्या हो गया यहां पर दोस्तों, ठीक है, delegation हम यूज करते हैं। अब यहां पर दोस्तों delegation का हमारा क्या मतलब हो गया, डेलीगेट कंट्रोल टू ग्रुप्स, ठीक है। अब हमें डेलीगेट किस क्या करने हैं, हमें हेल्प डेस्क, एक हमारा हेल्प डेस्क का हमने ग्रुप बनाया, ठीक है, उसको हमने डेलीगेट कर दिया, भैया तू पासवर्ड रीसेट ही कर सकता है बस, ठीक है, तेरा काम है पासवर्ड रीसेट करने का, ठीक है। आपकी क्या डेस्कटॉप एक टीम है, डेस्कटॉप एक टीम है, उसका काम क्या है कि डोमेन में ज्वाइन कराना कंप्यूटर। हमने इसको डेलीगेट कर दिया, भाई तू जो है सिर्फ डोमेन में ज्वाइन करा सकता है कंप्यूटर्स को, डोमेन ज्वाइनिंग, ठीक है, डोमेन ज्वाइनिंग, करेक्ट। जिसको जो जितना काम है उसको हमने उतने ही राइट्स दिए। हमने इनको इस इन ग्रुप्स में डायरेक्टली ऐड ना करके एक कस्टम ग्रुप बनाया, ठीक है, एक कस्टम ग्रुप बनाया, उसको भी मैं बता देता हूं आपको। हम इस delegation को तीन एक्सरसाइज के थ्रू समझेंगे, ठीक है। फर्स्ट है हमारा पासवर्ड, ये एक्सरसाइज है हमारी तीनों के तीनों जो ना हेल्प डेस्क के लिए, हेल्प डेस्क या फिर आप आईटी, लोकल आईटी टीम के लिए भी बोल सकते हो, ठीक है। हेल्प डेस्क के लिए है, लोकल आईटी के लिए है, मतलब एंड यूजर की सारी चीजें हैं, ठीक है। इसके बाद हम मैं ऐड करूंगा exercise for the एडमिनिस्ट्रेटर्स के लिए, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटर्स के लिए में क्या हो सकता है कि हमें किसी को जीपीओ की परमिशन देनी है कि वो जीपीओ ही क्रिएट कर सके, ठीक है, जीपीओ क्रिएट कर सके, और या फिर जीपीओ रीड ओनली की परमिशन देनी है, या फिर साइड एंड सर्विसेज की परमिशन देनी है। तो मतलब इनमें भी हम delegation ढूंढेंगे कि कैसे हम इनमें delegation परफॉर्म कर सकें, ठीक है। तो अभी पहली क्या है, हम एंड यूजर की तरफ से करेंगे कि मतलब पासवर्ड रीसेट, अनलॉक, ठीक है, delegate permissions to modify group membership, delegate control to delete computer accounts. तो पहले हम इस चीज को समझ लेते हैं, ठीक है। तो इसको मैं एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूं कि मान लो एक हमारी इंडिया लोकेशन है, ठीक है, ये हमारा Active Directory का कंसोल है dsa.msc, ठीक है, ये dsa.msc है। ये हमारी क्या है, ग्लोबल लोकेशन है, ठीक है, ग्लोबल लोकेशन है। इसमें हो सकता है बहुत सारी कंट्रीज हो सकती हैं। मैं मान के चल रहा हूँ एक ये इंडिया का ओयू है, ठीक है, ये इंडिया का ओयू है। इसके अंदर हमारे क्या होंगे, यूजर्स, ठीक है, कंप्यूटर्स। हम एक बार इसको पूरा एग्जाम्पल मतलब समझ लेते हैं, फिर उसके बाद करेंगे ना तो बहुत इजी रहेगा। ग्रुप्स, ठीक है, ये इसके अंदर क्या क्या होंगे, ये सारे के सारे ये सब ओयूज हो गए हमारे, ग्रुप्स हो गए, सर्वर्स हो गए, ठीक है। तो ये सारे ग्रुप्स होते हैं और ये हमारा ओयू का नाम क्या है, इंडिया, ठीक है, ये इंडिया ओयू हो गया। अब यहाँ पर यूजर्स को मैनेज करने के लिए, कंप्यूटर्स को मैनेज करने के लिए क्या होगी, हेल्प डेस्क टीम होगी, ठीक है। हेल्प डेस्क टीम हमारी क्या करेगी, इनके यूजर्स को मैनेज क्या करेगी, इनके पासवर्ड, इनके ग्रुप्स ऐड करना, रिमूव करना, जो भी आपको करना हो, या फिर लोकल जो सपोर्ट टीम होती वो भी होगी, वो ट्रबल शूटिंग कर रहेगी, ठीक है। बहुत सारे टीम्स होती हैं, ठीक है, एंड यूजर के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो मैं यहाँ पे मान के चल रहा हूँ एक हमारी हेल्प डेस्क टीम है, ठीक है, ये हमारी हेल्प डेस्क टीम है, ठीक है। यहाँ पर हेल्प डेस्क टीम में दो दो चार बंदे हैं जो काम किया करते हैं, ठीक है। इनके नाम भी लिख लेते हैं तो आपको और इजी रहेगा। एक का नाम मान लीजिए राम है, दूसरे का नाम रिया है, ठीक है। तो हम भी दो को लेके चल रहे हैं, ऐसे बहुत सारे लोग होंगे। तो हमें अभी क्या कर रहे हैं, अगर हम delegation यूज नहीं कर रहे तो आपके पास ऑप्शन क्या है, आपने जो हेल्प डेस्क वाली टीम है उसको आपने उन यूजर्स को आपने किसमें, अकाउंट ऑपरेटर में ऐड कर रखा है। अकाउंट ऑपरेटर हम ग्रुप है किसमें है, एडी में, ठीक है।
ऑपरेटर में ऐड कर रखा है, तो ये सारी एक्टिविटी परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। बट आपकी कंपनी कहती नहीं भैया ये अकाउंट ऑपरेटर के पास तो बहुत सारी परमिशंस होती हैं, हमें सिर्फ इनको क्या देना है, सिर्फ पासवर्ड रीसेट का देना है, और अगर कोई अकाउंट डिसेबल हो जाए तो उसको ये लोग इनेबल कर सके। <coughs> तो <clears throat> यहाँ पर आपकी रिक्वायरमेंट आ गई कस्टम की। तो आप क्या करोगे, पहले आप एक ग्रुप बनाओगे, ग्रुप वाले ओयू में कस्टम ओयू, इसका नाम मैंने दिया हेल्प, जो मैं नया ग्रुप बनाने जा रहा हूँ, न्यू ग्रुप लिख देता हूं मैं यहाँ पर, न्यू ग्रुप, ठीक है। इसका नाम दिया मैंने हेल्प डेस्क अंडरस्कोर इंडिया, ठीक है, अंडरस्कोर इंडिया। अब आप हेल्प डेस्क की रिक्वायरमेंट देखोगे कि हेल्प डेस्क आपकी करना क्या चाहती है, तो basic majorly requirement password reset, अगर किसी का अकाउंट डिसेबल हो गया है तो उसको इनेबल कर दें, ठीक है, एक दो एट्रीब्यूट चेंज कर दें, तो इससे ज्यादा हेल्प डेस्क के पास जरूरी नहीं होते राइट्स, ठीक है। तो मैं यहाँ पर हेल्प डेस्क को मुझे क्या करना पड़ेगा, मैंने एक हेल्प डेस्क के नाम से ग्रुप बनाया एडी में, ठीक है। ग्रुप बनाने के बाद मैंने राम और रिया को इसमें ऐड किया, राम एंड रिया को इसमें ऐड किया, और साथ ही साथ मुझे यहाँ से भी इसको हटाना पड़ेगा, मतलब राम एंड रिया को अकाउंट ऑपरेटर से भी मैंने हटा दिया, ठीक है। अब ये कस्टम ग्रुप बन गया हेल्प डेस्क अंडरस्कोर इंडिया, ठीक है। इसमें मैंने राम एंड रिया को ऐड कर दिया। अब मुझे क्या इसको डेलीगेशन के थ्रू किस पे डेलीगेट करना पड़ेगा, मुझे इंडिया ओयू पे डेलीगेट करना पड़ेगा इस वाले ग्रुप को, कि भैया तुम्हें परमिशन मिल जाए क्या पासवर्ड रीसेट की और अकाउंट इनेबल एंड डिसेबल करने की, ठीक है, स्लैश इनेबल, बस इतनी परमिशन मिल जाए। इसके अलावा भी अगर आपको देनी है तो वो भी आप दे सकते हो, ठीक है। मैं अभी इतना एग्जांपल लेके चल रहा हूं, तो ये आपको सिनेरियो समझ में आ गया। इसमें हमें क्या करना है, हमें क्या करना है, D S A dot M S C में जो भी हमारा ओ यू है इंडिया, ठीक है, मैं आपके साथ में ओ यू भी क्रिएट करूंगा, उसके अंदर हमारे यूजर्स हैं, कंप्यूटर्स हैं, ग्रुप्स हैं, सर्वर्स हैं, और भी बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, एप्लीकेशंस भी हो सकते हैं, ठीक है। और इस यहाँ इसको यूजर्स और कंप्यूटर को मैनेज करने के लिए जो हेल्प डेस्क टीम है उसमें राम और रिया हैं, ठीक है। तो मैंने क्या किया, एक ग्रुप बनाया हेल्प डेस्क अंडरस्कोर इंडिया के नाम से, ठीक है, उसमें मैंने राम एंड रिया को ऐड किया। अब मुझे इस पर्टिकुलर ओयू के ऊपर, इंडिया ओयू के ऊपर, ठीक है, इंडिया ओयू के ऊपर, इस वाले पर्टिकुलर ओयू पे मुझे क्या परमिशन देनी पड़ेगी, password reset and disable enable करने की अकाउंट, ठीक है। इंडिया वाले ओयू पे ही क्यों देनी पड़ी, क्योंकि ये लोग इंडिया का ओयू मैनेज करते हैं। अब जब जस्ट सपोज मान लीजिए यहां पर एक यूके का भी ओयू है, ठीक है। और सेम चीज है उसमें यूजर्स हैं, ठीक है, कंप्यूटर्स हैं, ठीक है, ऐसे ही करके ये सारी चीजें उसमें भी हैं, ठीक है। अब यहाँ पर यूके की लोकेशन को मैनेज करने के लिए क्या है, हमारे पास एक दूसरी हेल्प डेस्क टीम है जो कि यूके की है, ठीक है, यूके की हेल्प डेस्क टीम है। अब इसमें क्या है, इसमें एडम है, ठीक है, जेम्स है। तो यहाँ पर भी हम हेल्प डेस्क ग्रुप बना सकते हैं कस्टम। तो उसका नाम हम क्या रखेंगे, हेल्प डेस्क अंडरस्कोर यूके, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा अंडरस्कोर इंडिया मैंने रखा था, यहाँ पर मैंने अंडरस्कोर यूके। तो आप नेमिंग कन्वेंशन के थ्रू, अ, इसको मतलब अलग थलग भी कर सकते हो ताकि इजीली आप पहचान सको कि हाँ किसके लिए कौन सा ग्रुप है, तो वो बहुत इजी रहेगा। तो आप ऐसा कर सकते हो, ठीक है। और साथ में हर ग्रुप के डिस्क्रिप्शन में भी आप लिख सकते हो कि पर्पज ऑफ दिस ग्रुप, तो वो भी आपके लिए इजी रहेगा। तो हम चलते हैं इस एक्टिविटी को परफॉर्म करते हैं अपने डोमेन कंट्रोलर पे कि देखते हैं कि हम डेलीगेशन कैसे दे सकते हैं। दोस्तों अपने डोमेन कंट्रोलर पे हम आ गए। यहाँ पर आप देख सकते हो एक इंडिया ओयू मैंने बनाया हुआ है, ठीक है, जो कि हमें एक्सरसाइज में करना है। इंडिया ओयू बनाने के बाद आप यहाँ पर यूजर, कंप्यूटर और सर्वर्स ग्रुप्स का ओयू, सब ओयूज देख सकते हो इसके अंदर, ठीक है। यूजर्स में हमारे यूजर्स रहते हैं, कंप्यूटर्स में हमारे कंप्यूटर्स रहते हैं, सर्वर्स में सर्वर्स और ग्रुप्स में। और अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट हो एक्स्ट्रा कुछ बनाने की, जस्ट लाइक इसमें इंडिया के अंदर स्टेट वाइड बनाना है, आप उसको भी बना सकते हो। तो ये एक, अ, मैंने आपको सिर्फ एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ। इंडिया के अंदर हो सकता है आपकी कंपनी का ऑफिस यूपी में हो और किसी और डिस्ट्रिक्ट में हो, किसी और स्टेट में हो, ठीक है, तो आप उस हिसाब से बना सकते हो। बट आपको जो है ना मेन लोकेशन के अंदर जनरली, अ, जनरली जो है ना ये वही सब ओयूज हमें जरूरत पड़ते हैं, users, computers, servers and groups, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हमने क्या है, यहाँ पर हमारे दो यूजर बने हुए हैं, राम और श्याम। ये हमारे सिया, ये हमारे हेल्प डेस्क के हैं बंदे, ये हमेशा पासवर्ड रीसेट करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करने जा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर हम, अ, एक, अ, ग्रुप बनाने जा रहे हैं हेल्प डेस्क का, ठीक है। हेल्प डेस्क का ग्रुप बनाने जा रहे हैं जिसका नाम रखते हैं हम help desk, help D S K underscore I N D I India, ठीक है। तो ये ग्रुप हमारा बन गया। अब हम इस ग्रुप का मेंबर किसको बनाएंगे, हेल्प डेस्क वाले बंदों को। तो हमारे यहाँ पर कौन है, राम है और सिया है, रिया है, सॉरी।
हमने इसको मेंबर बना दिया। अब ये मेंबर बन गए। अब हमें इस ग्रुप को परमिशन देनी है, किस पे देनी है, हमें इंडिया के अंदर देनी है। सारे यूजर्स देखो, आप इंडिया पे भी दे सकते हो और यूजर्स में भी दे सकते हो, क्योंकि इंडिया में हमें परमिशन क्या देनी है, पासवर्ड रीसेट की, ठीक है। पासवर्ड रीसेट किसका करना है, जो इस ओयू में जितने यूजर्स हैं, जनरली आप यूजर्स सारे इसमें ही डालोगे, करेक्ट। तो आपको परमिशन किस पे देनी चाहिए, इसी पे देनी चाहिए। तो यहाँ पे मैं डेलीगेट पे जाता हूँ, ठीक है। तो डेलीगेट पे मैं हेल्प डेस्क वाला ग्रुप यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। यहाँ पर आपको बताना है किस ग्रुप पे आपको delegation परमिशंस देनी है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर, आप इंडिविजुअल यूजर कभी भी मत यूज करो, ठीक है, हमेशा ग्रुप को ही यूज करो। ग्रुप बेस्ट है क्योंकि इंडिविजुअल बंदा रहेगा नहीं रहेगा, बट ग्रुप यहीं पे रहेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे आओगे, यहाँ पे आओगे create a custom task to delegate. यहाँ से आप ये भी डेलीगेट डायरेक्टली भी असाइन कर सकते हो, बट मेरी क्या है, कस्टम रिक्वायरमेंट है। यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं बाय डिजाइन, ठीक है, कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे यहाँ पर रीसेट पासवर्ड का भी मिल रहा है, बट मुझे क्या करना है, उसको अनलॉक भी कर सके, उस अकाउंट को, पर्टिकुलर अकाउंट को अनलॉक भी कर सके। तो मैं यहाँ पर आऊंगा नेक्स्ट, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद आप यहाँ पर नीचे आओगे तो एक इस पे क्लिक करोगे, जो ऑब्जेक्ट हमें क्लिक करना है, ठीक है। नीचे आएंगे हम यूजर ऑब्जेक्ट, हमें सिर्फ यूजर ऑब्जेक्ट पे ही काम करना है। यूजर ऑब्जेक्ट आप यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस और भी देख सकते हो, ठीक है। मतलब इस पर्टिकुलर ओयू पे डेलीगेट कर सकते हो कि भैया ये सारी चीजें भी वो कर सके, बट अभी मेरा सिर्फ, अ, मोटिव है पासवर्ड रीसेट और अकाउंट को अनलॉक करना, ठीक है। तो पासवर्ड रीसेट करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हो, नीचे अगर आप करोगे रीसेट पासवर्ड, चेंज पासवर्ड, ठीक है, और अकाउंट अनलॉक और लॉक का भी ऑप्शन आ रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप राइट प्रॉपर्टीज, रीड प्रॉपर्टीज, ठीक है, ये भी कर सकते हो, बट अभी मेरा वो ऑब्जेक्टिव नहीं है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, रीड प्रॉपर्टीज, राइट प्रॉपर्टीज, हाँ, read and write log in, log on information भी आप क्लिक कर सकते हो, ठीक है, अगर आपको चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम read and write log on information पे क्लिक करते हैं, तो ये हम, अ, इसके अकाउंट को लॉक भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैं नेक्स्ट करता हूँ और नेक्स्ट कर दिया। अब राम और, अ, रिया के पास परमिशंस मिल गई पासवर्ड रीसेट करने के लिए। पर किसका पासवर्ड रीसेट करेंगे, एक, अ, यूजर भी हम बना देते हैं, user one, user one for the, इस यूजर का हम पासवर्ड रीसेट करवाएंगे, ठीक है, राम और रिया से।
अब यहाँ पे क्वेश्चन आएगा दोस्तों आपके दिमाग में कि सर एडी कंसोल इनको मिलेगा कैसे, राम एंड रिया। तो दोस्तों क्या होता है ऑर्गेनाइजेशंस में, या तो राम रिया अपने डेस्कटॉप पे एडी टूल डाउनलोड कर सकते हैं, आरसेट टूल कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, या फिर अगर डेस्कटॉप पे नहीं करना चाहते तो बहुत सारे मार्केट में टूल आते हैं। चलो उन टूल्स की भी बात नहीं करते हैं, ठीक है। तो हम, हम क्या कर सकते हैं इसके लिए, एक मैंने एक सर्वर बनाया हुआ है, जंप सर्वर, ठीक है। जनरली क्या करते हैं ऑर्गेनाइजेशन ये यूज करते हैं, एक जंप सर्वर बना देते हैं और इस जंप सर्वर पे आरसेट टूल डाल देते हैं, ठीक है। कैसे आरसेट टूल डालते हैं वो भी हम देख लेते हैं। आरसेट टूल मैं आपको बता चुका हूँ, फिर से एक बार हम देख लेते हैं कैसे हम आरसेट टूल डालते हैं। आरसेट टूल डालने के बाद इसके ऊपर जो भी, अ, लॉगिन करेगा, जैसे भी उनके पास रिक्वायरमेंट होगी, इसके ऊपर लॉगिन करके रीसेट कर देंगे पासवर्ड, ठीक है। या फिर कंपनीज आप जो है ना अपने लैपटॉप पे भी इंस्टॉल कर सकते हो, अगर आपका लैपटॉप डोमेन में है तो वो भी कर सकते हो, ठीक है। तो मैं इस पे आरसेट टूल डाल दे रहा हूँ। जनरली क्या होती कंपनीज, अ, अपने लैपटॉप पे ही इंस्टॉल कर लेते हैं, ठीक है, इसीलिए हम इसको परमिशन कम देते हैं, ठीक है। आरसेट टूल डालने के लिए आपको यहाँ पर रिमोट एडमिनिस्ट्रेशन टूल पे आना पड़ेगा, तो यहाँ पर आपको बताना पड़ेगा भैया हमें कौन सा चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हो active directory module for Windows PowerShell, ठीक है। एडीडीएस टूल्स पे अगर आप क्लिक करोगे, active directory ADDS snapping command line, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर, आप ये भी इंस्टॉल कर सकते हो एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर। तो ये मैं इसी को इंस्टॉल कर लेता हूँ और नेक्स्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो इस सिस्टम के ऊपर मेरा एडी टूल आ गया। एडी टूल का मतलब एडी कंसोल आ गया, ठीक है। वैसे बहुत सारे मार्केट में और भी टूल्स हैं, लोग यूज करते हैं उनको, ठीक है, रीसेट करने के लिए। तो जैसे ही इस पे एडी टूल पड़ जाएगा, अब राम और रिया इस सिस्टम पे लॉगिन करने, लॉगिन कर सकते हैं। उनको लॉगिन करने के लिए इस सिस्टम पे क्या एक्सेस, अ, मतलब आरडीपी लेने के लिए मुझे उनको रिमोट में भी ऐड करना पड़ेगा, करेक्ट। तो मैं राम एंड रिया को यहाँ पर रिमोट में ऐड कर देता हूँ। चलिए मैं राम को ऐड कर देता हूँ, ठीक है, राम को ऐड कर दिया मैंने। नेक्स्ट वीडियो में हम दोस्तों समझेंगे, अ, जीपीओ का delegation, डीएनएस का delegation, इन सारी चीज़ों को भी हम करेंगे, ठीक है। तो राम को परमिशन मिल गई, अब ये डाउनलोड हो रहा है। मैं राम के थ्रू, अ, रिमोट ले लेता हूँ इस मशीन का, इसका, इसका रिमोट ले लेता हूँ, इसका आईपी के हिसाब से यही है।
राम, और इस डोमेन का नाम लिख देता हूँ Learn In Hindi, और पासवर्ड डाल देता हूँ। ठीक है, तो ये राम को रिमोट मिल गया। अब देख सकते हो राम लिख के आ रहा है यहाँ पर, राम को रिमोट मिल गया। अब राम यूजर वन का पासवर्ड रीसेट कर सकता है। तो वो भी हम एक बार चेक कर लेते हैं कि राम को क्या-क्या विजिबल हो रहा है। तो मैंने आपको पूरा करके बता दिया कैसे करते हैं हम, कैसे ऑर्गेनाइजेशंस यूज करती हैं हेल्प डेस्क के लिए। हेल्प डेस्क पर्टिकुलर आप हेल्प डेस्क के लिए टूल देख सकते हो अगर उनके सिस्टम पे इंस्टॉल करना है, वरना सेंट्रलाइज ज़्यादा बेस्ट रहता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम पहुंचे, यहाँ पर हमने यूजर एंड कंप्यूटर ओपन किया। ठीक है, यहाँ पर यूजर एंड कंप्यूटर ओपन हो गया। अब राम जो ना किसका पासवर्ड रीसेट करने जा रहा है इंडिया में, ठीक है, यूजर वन का पासवर्ड रीसेट करेगा, रीसेट पासवर्ड। यहाँ पे देखिए मैंने ये ऑप्शन टिक नहीं किया था, user must change password and next login, तो यहाँ पर इसको ग्रे आउट आ रहा है, ठीक है, ग्रे आ रहा है। तो यहाँ पर अनलॉक this account ये हमने लिया था, सिलेक्ट किया था, तो इसलिए यहाँ पर ये आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर ये अपना पासवर्ड डाल सक डाल देगा जो भी डालना हो इस यूजर के लिए। तो ये देखिए पासवर्ड चेंज हो गया। अब एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए ये इसका पासवर्ड चेंज करना चाहता है, ठीक है, इसका पासवर्ड चेंज करना चाहता है, देखते हैं ये कर पाएगा इसका पासवर्ड या नहीं, ये भी हम टेस्टिंग कर लेते हैं। ठीक है, एक्सेस डिनाई लिख के आ गया। और ये यूजर बनाना चाहता है नया, इसी इसी में बना के देख लेते हैं। ठीक है, इसको न्यू का ऑप्शन भी नहीं आ रहा है, अगर आप ध्यान से देखो तो इसको न्यू का ऑप्शन भी नहीं आ रहा है, कोई ऑप्शन नहीं आ रहा। अब मान लीजिए इस यूजर का हम देखना चाहते हैं कि कौन कौन ये सारे ऑब्जेक्ट देख सकता है यूजर का, बट कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते। यहाँ पर आप देख रहे होगे ग्रे ग्रेड आउट आ रहा है ये सारी चीजें यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर सारी चीजें ग्रेड आउट आ रही हैं, इसकी एक्सपायरी भी है, सेट नहीं कर सकता। ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं, अगर ये इसका कुछ भी नहीं चेंज कर पाएगा। ठीक है, तो ये हमारा लैब एक्सरसाइज इसमें डन हुई है दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको और भी बताऊंगा इसके बारे में कि राम और क्या-क्या कर सकते हैं अगर हम नए यूजर्स के साथ में हम जो हमारी दो टेस्टिंग बची हैं उनको भी हम परफॉर्म करेंगे।
कहाँ गया, हम्म, ओके, ये आप देख सकते हो delegation permission to modify group membership. ये सेम तरीके से हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी बड़ा होने वाला है। और नेक्स्ट वीडियो में हम जीपीओ को भी देखेंगे थोड़ा सा कि उसको कैसे डेलीगेट कर सकते हैं साइट एंड सर्विसेज और अदर एक्टिविटीज़ को। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। Thank you.